और पिता और पितर का भाउकता पूरुप आपने मिलन देखा है अपना घर आश्राम से कॉल आता है कि यहां आपके पिता जी को हमने रखा हुआ है आप इनकी पुष्टी करके आप यहां से इनको दे जाएं जैसे दूसरा जीवर मिल गया हो धर्म नगरी व्रिंदावन की धर्मे क्यात्रा अंतरगर ठाकुर बाके बिहारी मंदिन में दर्शन करने के दौरान 16 दिन पूर्व बिछुडे पिता को अपना घर आश्राम में पाकर पुत्र भावक हो गया और इसकी आखों से खुशी के आशु छलक उठे इस दौरान अपना घर आश्राम में पिता पुत्र की एक भावक मिलन का द्रश्य देखने को मिला पुत्र अपने पिता को सकुशल पाकर आश्राम संचालकों का शुक्रिया दब कर रहा था आपको बताती चलेंगी नालंदा बिहार की मूल लिवासी अभिशेक आनंद इलहबाद में रेलवे में कारे रत हैं वे एक फरवरी को अपने माता पिता को मत्रा विंदावन की धार्मिक्यात्रा पर लेकर आई थी तीन फरवरी को उन्हें ठाक और बाकी बिहारी मंदिर में दर्शन कराने लेकर गए थे लेकिन भीड अधिक होने के कारण उनके पिता अवधेश कुमार बिछुड गए वे मानसिक रूप से काफी लंबे समय से बिमार चल रही है अभिशेक ने बताया कि उसने उन्हें काफी खोजने का प्रयास किया लेकिन उनका कोई सुराग नहीं लगा 20 फरवरी को वे धखार कर वापस अपने घर जा रहे थे कि तभी रेलवे स्टेशन पर उनके पास अपना घर आश्रम से फोन पहुँचा कि उनके पिता आश्रम में सुरक्षित है वे उन्हें आकर ले जा सकते हैं तो वे ततकाल आश्रम पहुँच गए जहां उनका अपने पिता से भावुक मिलन हुआ वे अपने पिता को वहाँ देख कर काफी खुश हुए इस दौरान उनकी आँखों से आश्रम चलक उठे अब वे उन्हें अपने साथ अपने घर वापस ले गए हैं मैं इसलामपूर बिहार नलंदा करने वाला हूँ अपने पितारी यहां अपना घर में मिले हैं जी किस तरह से क्या घठना क्यम रहा था किसे ना बता हूँ यह हुआ ऐसा था कि मैं यहां पर ड्यूटी के कारण मतुरा आया था उसके बाद मैं अपने माता पिता को सोचा बाके विहारी के दर्सन करवाद हूँ इसलिए एक तारी को इन्हें मतुरा लेकर आया था फिर जब मैं दो तारी तिन तारी को ब्रिंदावन बाके विहारी जब इन्हें दर्सन कराने लाया तो उसमें ज्यादा भीण होने के कारण मेरे पिता जी हम लोग से बिछड़ गये थे और तब से हम लोग साथ तारी तक करें ढूंदते रहे फिर जब यह नहीं मिले तो हम लोग घर चले गए और वहां इनका इंतजार करता रहा तो कुछ दिन चले यह नहीं आये दो-तीन दिन इंतजार किया जब वहां से यह नहीं आये तो मैंने पुना फिर यहां ब्रिंदावन आकर हर जगा आसरा में जाने लगा और पैम्लेट बाटने लगा फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब मुझे कहीं से भी इनके कोई ख़बर नहीं मिली तो मैं हतास और निरास होकर अपने घर को बापास जा रहा था तो मेरी ट्रेंड थी रात की आठ वजे और उतने में साम के साथ अपना घर आसराम से कॉल साथा है कि यहां आपके पीटा जी को हमने रखा हुआ है आप इनकी पुष्टी करके आप यहां से इनको बनेर लिखा हुआ है फिर उस समय में यहां आया तो इन्हें फिर पाया में अब अदो जैसे दूसरा जीवर मिल गया हो इन बहुंत है 2024 को rescue किया सेवा उप्चार के बाद में हम लोगों परियास करते रहे बार-बार नाम बदलते रहे लेकिन हमें इनका रियल घर का पता नहीं चल रहा था और कल जैसे हमें एक pamphlet मिला हमारे अपना घर आश्रम का अपना घर आश्रम की सेवा टीम ने सेवा करी हमारे डॉक्टर रंजी चोधरी जी है चुना है कि मानसी रोगी है इनका टीटमेंट चल रहा है रंजी चोधरी जी की मादेम से द्वाई चलिए तब भी इनका काफी लाब हुआ है और हम आप सब को धन्यवाद दे दे रहे मीडिया परबारी को अपना गरास्रम को प्रॉक्टर बियम बर्दवाजी को कि ऐसे परबुजी की निर्स्वार बाव से सेवा करते है इसके लिए हम वाई